वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। YouTube में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का study for civil services में। ये है हमारी वर्ल्ड ज्योग्राफी क्लास और टॉपिक है हमारा रेल मार्ग। रेल मार्गों में इससे पहले की क्लास में हमने विश्व के प्रमुख रेल मार्ग, महाद्वीपों की स्थिति क्या है रेल मार्ग को लेकर के, और फिर हमने देखा था ट्रांस साइबेरियन रेलवे मार्ग, मैप से हमने उसको देखा था। ठीक है, आज हम उसके आगे बढ़ेंगे और आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है ट्रांस कैनेडियन रेल मार्ग। चलिए शुरू करते हैं इसको बिना किसी देरी के। देखो, कनाडा की यह 7050 किलोमीटर लंबी रेल लाइन पूर्व में हेलियोफैक्स से आरंभ होकर मॉन्ट्रियल, ओटावा, विनीपेग तथा कैलगरी से होती हुई पश्चिम में प्रशांत तट पर स्थित वैंकूवर तक जाती है। इसका निर्माण 1886 में मूल रूप से एक संधि के अंतर्गत पश्चिमी तट पर स्थित ब्रिटिश कोलंबिया को राज्यों के संघ में सम्मिलित करने के उद्देश्य से किया गया था। बाद के वर्षों में क्यूबेक मॉन्ट्रियल औद्योगिक प्रदेश को प्रेयरी प्रदेश की गेहूं मेखला और उत्तर में शंकुधारी वन प्रदेश से जोड़ने के कारण इस रेल मार्ग का महत्व बढ़ गया। इस प्रकार इन प्रदेशों में से प्रत्येक एक दूसरे का संपूरक बन गया। विनीपेग से थंडर खाड़ी यानी सुपीरियर झील तक एक संवृत मार्ग इस रेल लाइन को विश्व के सर्वाधिक महत्वपूर्ण जल मार्गों में से एक गेहूं तथा मांस इस मार्ग द्वारा किए जाने वाले महत्वपूर्ण निर्यात हैं। यह लाइन कनाडा की आर्थिक धमनी है। कहां से कहां तक है मैप पर जरा देख लो। देखो भाई, यहां पर मैप पे आपको ये प्रॉपर दिखाई देगी। देखो यहां पर आप देख सकते हो, ये है वैंकूवर या विक्टोरिया। यहां से कैलगरी, विनीपेग, कडबरी, ठीक है, ओटावा, मॉन्ट्रियल, क्यूबेक होते हुए ये आ गया आपका सिडनी। ठीक है, हाँ सिडनी ये ऑस्ट्रेलिया वाला नहीं है, ध्यान रखना, ये हम कनाडा की बात कर रहे हैं। ठीक, तो ये आप मैप पर भी इसको देख सकते हैं। ये है ट्रांस कैनेडियन रेल मार्ग। आगे देखते हैं, आगे है संघ और प्रशांत रेल मार्ग। यह रेल लाइन अटलांटिक तट पर स्थित न्यूयॉर्क को क्लीवलैंड, शिकागो, ओहामा, इवांस, ओंगडन तथा सैक्रामेंटो से होती हुई प्रशांत तट पर स्थित सैन फ्रांसिस्को से मिलाती है। इस मार्ग द्वारा किए जाने वाले सर्वाधिक मूल्यवान निर्यात अयस्क, अनाज, अनाज, कागज, रसायन और मशीनरी, मशीनरी इत्यादि है। ठीक है, आगे देखो, आगे हमारे पास ऑस्ट्रेलियाई पार महाद्वीपीय रेल मार्ग।
यह रेल लाइन पश्चिम तट पर पर्थ से आरंभ होकर कलगुर्ली, ब्रोकन हिल और पोर्ट अगस्ता से होकर पूर्वी तट पर स्थित सिडनी को मिलाते हुए महाद्वीप के दक्षिणी भाग के आर पार पश्चिम से पूर्व की ओर जाती है। एक अन्य उत्तर दक्षिण लाइन एडिलेड तथा एलिस स्प्रिंग को जोड़ती है और आगे इसे डार्विन बिरदुम लाइन से जोड़ा जाता है। ये मैप पर आप देख लो थोड़ा सा, यहाँ पर आप देख पाएंगे, ये देखो, ये आप देखिए, ये है सिडनी, यहाँ से होते हुए कलबुर्गी होते हुए पोर्ट अगस्ता, पोर्ट पीरी और रोटो होते हुए सिडनी होते हुए ये आ गया मेलबर्न। ठीक है, हाँ जी, देखो आगे, आगे है ओरिएंट एक्सप्रेस। यह लाइन पेरिस से स्ट्रेसबर्ग, म्यूनिख, वियना, बुडापेस्ट और बेलग्रेड होती हुई इस्तानबुल तक जाती है। इस एक्सप्रेस लाइन द्वारा लंदन से इस्तानबुल तक लगने वाला यात्रा का समय समुद्री मार्ग से लगने वाले 10 दिन की तुलना में मात्र छियानवे घंटे रह गया है। इस रेलमार्ग द्वारा इस रेलमार्ग द्वारा होने वाले प्रमुख निर्यात पनीर, सुअर का मांस, जई, शराब, फल और मशीनरी है। इस्तानबुल को Bangkok via Iran, Pakistan, Bharat, Bangladesh, Myanmar से जोड़ने वाली <clears throat> एशियाई रेलवे का भी निर्माण प्रस्तावित है। रेल परिवहन को पढ़ने के बाद अब हम आगे बढ़ेंगे और अब हम देखेंगे जल परिवहन। जल परिवहन के महत्वपूर्ण लाभों में से यह एक है कि इसे मा, इसके लिए मार्गों का निर्माण नहीं करना पड़ता। इसकी बढ़िया बात क्या है कि इसमें आपको कोई सड़क नहीं बनानी है, ठीक है। महासागर एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, इनके विभिन्न इसमें विभिन्न आकार के जहाज चल सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। आवश्यकता केवल दोनों छोरों पर पत्तन सुविधाएं प्रदान करने की है, यानी पोर्ट बनाने की है। पत्तन मतलब पोर्ट। यह परिवहन बहुत सस्ता है क्योंकि जल का घर्षण स्थल की अपेक्षा बहुत कम होता है। जल परिवहन की ऊर्जा लागत की अपेक्षाकृत कम होता है। यह परिवहन को समुद्री मार्गों तथा आंतरिक जल मार्गों में विभक्त किया जाता है। यानी जलमार्ग जो है दो तरीके के होते हैं, समुद्री मार्ग और इंटरनल वाटर वाटरवेज। पहले समुद्री मार्ग देखेंगे हम। समुद्री मार्ग में पहला है उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग। यह मार्ग औद्योगिक दृष्टि से दृष्टि से विकसित विश्व के दो प्रदेशों, उत्तर पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका और पश्चिमी यूरोप को मिलाता है। विश्व का एक चौथाई विदेशी व्यापार इसी मार्ग द्वारा परिवहित होता है, इसलिए यह विश्व का व्यस्ततम व्यापारिक रेल मार्ग है। दूसरे अर्थों में इसे वृहद ट्रंक मार्ग कहा जाता है। दोनों तटों पर पत्तन तथा पोताश्रय की उन्नत सुविधाएं उपलब्ध हैं।
भूमध्य सागरीय, भूमध्य सागर हिंद महासागरीय समुद्री मार्ग। <clears throat> यह समुद्री मार्ग प्राचीन विश्व के हृदय स्थल कहे जाने वाले क्षेत्रों से गुजरता है और किसी भी अन्य मार्ग की अपेक्षा अधिक देशों तथा लोगों को सेवाएं प्रदान करता है। Port Said, Aden, Mumbai, Colombo, Singapore इस मार्ग के महत्वपूर्ण पत्तनों में से एक हैं। उत्तम आशा अंतरीप से होकर जाने वाले आरंभिक मार्ग की तुलना में स्वेज नहर के निर्माण से दूरी तथा समय में अत्यधिक कमी आ गई है। इसको हमने नहरों वाले चैप्टर में भी पढ़ा था, अगर आपको याद हो तो। आगे देखो जरा, उत्तम आशा अंतरीप की जरा बात करते हैं। यह व्यापारिक मार्ग अत्यधिक औद्योगिक पश्चिम यूरोपीय प्रदेश को पश्चिम अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण पूर्वी एशिया और ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के व्यापारिक कृषि तथा पशुपालन आधारित अर्थव्यवस्थाओं से जोड़ता है। स्वेज नहर के निर्माण से पहले यह मार्ग लिवरपूल तथा कोलंबो को जोड़ता था, जो स्वेज नहर मार्ग से, मार्ग से चौंसठ सौ किलोमीटर अधिक लंबा था। सोना, हीरा, तांबे, टिन, मूंगफली, गिरी का तेल, कहवा और फलों जैसे समृद्ध प्राकृतिक संसाधनों के कारण दोनों पूर्वी तथा पश्चिमी अफ्रीका के बीच व्यापार की मात्रा तथा आयतन में वृद्धि हो रही है। ठीक है, हाँ, आगे देख लो जरा। आगे है दक्षिण अटलांटिक समुद्री मार्ग। अटलांटिक महासागर के पार यह एक अन्य महत्वपूर्ण समुद्री मार्ग है जो पश्चिमी यूरोप तथा पश्चिमी अफ्रीकी देशों को दक्षिण अमेरिका के ब्राजील, अर्जेंटीना तथा उरुग्वे से मिलाता है। इस मार्ग पर यातायात उत्तरी अटलांटिक मार्ग की तुलना में दक्षिण अमेरिका तथा अफ्रीका के सीमित विकास और कम जनसंख्या के कारण बहुत कम है। केवल दक्षिणी पूर्वी ब्राजील, प्लाटा, ज्वारनदमुख और दक्षिण अफ्रीका के कुछ भागों में बड़े पैमाने पर औद्योगिकीकरण हुआ है। रियो डी जेनेरो और केप टाउन के बीच मार्ग पर भी यातायात बहुत कम है, क्योंकि दोनों दक्षिण अमेरिका तथा अफ्रीका में एक जैसे उत्पाद और संसाधन है। तो ये हुआ साथियों आज का हमारा वीडियो। इसमें कुछ पॉइंट्स और रह गए हैं, उसको हम अगली क्लास में करके ख़त्म करेंगे। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो में नई जानकारी मिली होगी। तो ऐसा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और आप हमारे किसी भी पेड ग्रुप से अगर आप जुड़ना चाहते हैं, जो कि चल रहे हैं साथियों PCS 2024 के लिए, BEO की अपकमिंग वैकेंसी के लिए, RO ARO 2023 के लिए, तो आज ही हमसे जुड़िए। PCS में भी अगर आप देखें तो न केवल यूपी PCS बल्कि बिहार PCS, Uttarakhand PCS, Haryana PCS, इन सभी की तैयारी हमारे यहाँ विधिवत कराई जा रही है। तो आज ही जुड़िए और PCS परीक्षा में, BEO परीक्षा में, RO परीक्षा में अपनी एक सीट पक्की करिए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।